नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं सब? आज हम बनाएंगे शूज रैक। शूज रैक जो हैंग कर सकते हैं, मतलब छोटी जगह में भी आपको शूज रखने हैं और अस्त व्यस्त पड़े रहते हैं, तो उसके लिए हम ये, मैंने एक पुराना तौलिया लिया है, इससे मैं आपको बना के दिखाऊंगी। आप चाहे तो नए कपड़े से भी बना सकते हैं। और एक ये मेरे पास पुरानी पैंट है, पुरानी जीन्स की पैंट है, इससे भी हम एक अच्छा शूज रैक बना सकते हैं हैंगिंग वाला। तो मैं इस जीन्स की पैंट से और इस टावल से आपको बना के दिखाती हूँ कि आप कैसे हैंग करने वाले शूज रैक बना सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं।
तो जी ये तौलिया मैंने बिछा लिया है इस पर और अब हम इसे देख लेते हैं कि इसकी चौड़ाई कितनी है। तो ये मैंने बिछा लिया है, अब आप देखते हैं इसकी टोटल चौड़ाई है कितना है, अभी देखती हूँ मैं नाप के। इसकी चौड़ाई है छब्बीस इंच, ठीक है, छब्बीस इंच इसकी चौड़ाई है। तो इसमें से मैं इस तौलिए को तीन भागों में बांटूंगी। तो इससे मैं ले ली हूँ, ले रही हूँ साढ़े आठ इंच का, क्योंकि लगभग सात आठ इंच की ही चप्पल होती है। और सेकंड पार्ट भी मैं साढ़े आठ इंच का ही लूँगी। और जो थर्ड पार्ट है वो मेरा सवा नौ इंच के आसपास निकला है, साढ़े नौ सवा नौ के आसपास। तो जो इस नौ इंच वाला पार्ट है इन सबको काट के अलग अलग कर लूँगी, साढ़े आठ वाले भी दोनों और साढ़े नौ वाला भी दोनों। हल्का सा मैं मार्क लगा रही हूँ उस पर। और अभी मैं टावल को डबल करके, देखो मैंने टावल को डबल कर लिया है, सीधी लाइन ड्रॉ कर लिया मैंने इस पर, एक लाइन ड्रॉ कर ली है जिससे काटने में आसानी हो और तिरछा विरछा ना हो। तो देखो अभी मैं इसको कट कर लेती हूँ। अगर आपको डबल करके कट करने में दिक्कत हो, भाई कैंची नहीं चल रही, तो आप सिंगल करके भी इसके लंबाई में से किसी भी कपड़े के ऐसे पीस कर लें, थ्री भागों में डिवाइड कर लें उसको। तो अभी मैंने देखो काट लिए हैं तीनों। आइए जो नाइन इंच वाला पीस है मेरा, अभी मैं आपको एक बार और दिखा देती हूँ कि इसकी सवा नौ इंच है लेंथ, मतलब चौड़ाई, देखो नौ इंच है, ठीक है। तो इसको मैं डबल फोल्ड करूँगी ऐसे, ठीक है, डबल, इसके चारों तरफ डबल कपड़े पे ही मैं इस ब्लैक कपड़े की हल्की सी पाइपिंग लगा लूँगी चारों तरफ ऐसे किनारे किनारे, ताकि इसके धागे ना निकले और थोड़ा सा देखने में भी ठीक ठाक सा लगे ये। और ये कपड़ा भी मेरे पास वेस्ट ही पड़ा है, कत्तर है बची हुई, सूट बनाया था उसकी। तो ऐसे ही मैं इसको पतली पतली सी पट्टियाँ काट ली है मैंने इसकी, और इसको डबल पकड़ते हुए मैं इसको इस, इसके ऊपर हल्का हल्का सा इसको पाइपिंग इस पर लगा लूँगी।
और पाइपिंग लगाने का कोई ख़ास वो नहीं है कि भाई ट्रिक है इसकी, आप ऐसे रख के इसके ऊपर और पट, मतलब ये पट्टी रख कर सीधी सिलाई लगाते रहे और जब ये चारों तरफ लग जाएगी फिर पलट के इसको अंदर को थोड़ा सा मोड़ के तब इसको आप कर सकते हैं। ऐसे ही मैं चारों तरफ इस पर लगा लूँगी। अब देखो जब हम किनारे पर आ जाते थे तो कैसे किनारे पर ना एक ऐसी एक चुन्नट ऐसे थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा लेके एक चुन्नट डाल दे, तो आप जब इसको मोड़ेंगे ना और परली तरफ मोड़ेंगे तो इसमें झोल नहीं पड़ेगा, ये अच्छे से मुड़ जाएगा। तो देखो मैंने ये चारों तरफ इस पर लगा लिए और अभी मैं इसको ऐसा पलटते हुए और हल्का सा अंदर मोड़ लूँगी और इस पर सारे पे चारों तरफ सिलाई लगा लूँगी। पता नहीं आपको दिखाई दे रहा है नहीं अच्छे से, अभी देखो आप अच्छे से देखो, ये नज़दीक से दिखाती हूँ। ऐसे हल्का सा अंदर को मोड़ते हुए ऐसे किनारे किनारे सिलाई लगाते हुए हम इस पे चले जाएंगे, तो जिससे थोड़ा सा कवर हो जाएगा, इसके धागे वगैरह नहीं निकलेंगे और देखने में थोड़ा ठीक ठाक सा लगेगा। ठीक है, अब मैंने देखो तीनों कपड़ों पर पाइपिंग लगा ली है। देखो ये डबल वाला है जो मैंने डबल ही मोड़ लिया, और ये लंबे लंबे हैं जो साढ़े आठ इंच साढ़े आठ इंच के थे। तो ये हमारा जो ये वाला है ये बेस है, इसके ऊपर अब हमें इन्हें दोनों को लगाना है। तो इससे हम एक सिलाई यहाँ नीचे लगा देंगे। ठीक है, फिर हम यहाँ से हम लेंगे कम से कम दो दो ढाई इंच की प्लेट ले लें आप, एक ऐसा प्लेट डाल देंगे एक, और पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। जैसे पाँच इंच इधर से ले लिया और पाँच इंच ही इधर से ले लिया, ऐसे सीधी एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब फिर हम ढाई इंच की एक प्लेट डालेंगे इस तरह, और मैंने नापा नहीं है, ऐसे अंदाजे से ही डाल दिया। फिर पाँच इंच पे हम ड्रॉ कर देंगे एक लाइन। तो हमारी जहाँ हमने लाइन ड्रॉ करी है ये इस तरह, जैसे एक नीचे सिलाई हो गई है एक लाइन के नीचे, इधर ये दूसरे वाले कपड़े से करेंगे हम ऐसे। पहले एक तरफ का हम इस पर कपड़ा ये जोड़ देंगे, फिर हम दूसरी तरफ का, फिर हमने एक चुन्नट डाल दिया इसमें, एक बड़ी सी चुन्नट, और फिर हम पाँच इंच पे एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो जहाँ हमने लाइन ड्रॉ करी है यहाँ हमें सिलाई लगानी है। अभी आपको मैं अच्छे से लाइन लगा के दिखाती हूँ सिलाई। देखो नीचे सिलाई लग गई है, और इन चुन्नटों को ऐसे ही रखे रहने देना है, इन्हें हटाना नहीं है, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कहाँ हमें सिलाई लगानी है। तो देखो ये चुन्नट है, इसको ऐसे इस एक साइड किया और जहाँ लाइन ड्रॉ है वहाँ पे हमने एक सिलाई लगा दी। अब कुछ नहीं मोड़ना तोड़ना कुछ नहीं है, बस सीधी सीधी सिलाई लगानी है ऐसे। इसमें इस तरह की पॉकेट सी बनती चली जाएंगी एक तरह से, जिसमें आप अपने सूज इस चुन्नट को इधर पलट दें और देखो वो चुन्नट है, उस चुन्नट के नीचे हमने लाइन ड्रॉ कर रखी है, तो उस पर वापस से फिर हम सिलाई लगा देंगे।
ठीक है, अभी हमें बस एक पॉकेट बची है, वो चुन्नट भी इधर करके हमने उसके ऊपर भी सिलाई लगा दी है। देखो तो हमारा ये एक साइड का कपड़ा बेस में जुड़ गया है और ये जो ऊपर हमारा थोड़ा सा बचा है इस पर भी हम सिलाई लगा देंगे। अरे जो मैंने ऊपर ये कपड़ा बचाया है इसका भी अभी मैं आपको आगे यूज बताती हूँ कि इसका हम क्या यूज करेंगे। तो अभी बाकी चीज़ देख लेते हैं। देखो इस तरह की ऐसे छोटी छोटी सी पॉकेट्स बन जाएंगी इसमें। अब हम सेकंड मतलब दूसरी साइड लगा के देखते हैं कि हमें कैसे लगाना है। ऐसे ही चुन्नट डालते हुए इस तरह, और हम जहाँ पीछे की सिलाई है उसी के ऊपर इनकी भी सिलाई लगा लेंगे ध्यान से, ताकि नीचे वाला कपड़ा तिरछा ना हो। इस तरह करके यहाँ पे यहाँ पे चुन्नट के नीचे नीचे इस तरह हम सिलाई लगा लेंगे इस पे भी। तो अभी मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। देखो ये जो ऊपर कपड़ा बचा है इन दोनों को अब हम आपस में जोड़ देंगे पहले, ताकि ये इधर उधर ना भागे। और जो मेरा ये पहले वाला स्टिच वाला वीडियो था आप लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, और ये शूज रैक की भी किसी ने रिक्वेस्ट किया था कि आप हैंगिंग का, तो इस तरह जो ये कपड़ा बचा हुआ था ना हमारा, तो ये इसमें हैंगर डाल के और इसमें सिलाई लगा देंगे, जिससे हमें इसे टांगने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, किसी ने मुझसे पूछा था कि आप हैंगिंग का शूज रैक एक बनाए बताएं बना के, तो मैंने उसी के ऊपर ये बनाया है। तो जिन्होंने रिक्वेस्ट किया था भाई आप देख लेना ज़रूर। देखो ये एक देखो दोनों तरफ पॉकेट बन गई है, तो आप इसमें पांच जोड़ी अपने जूते चप्पल कुछ भी रख सकते हैं। अभी मैं आपको रख के भी दिखाती हूँ। देखो ऐसे हम आते हैं बाहर से, ऐसा निकाल देते हैं जूते चप्पलों को। तो आप इस तरह का कोई भी एक हैंग करने वाला बना लें और ऐसे देखो दोनों तरफ इसमें पॉकेट है, एक पेयर आ गया। अब ये सेकंड पेयर मैं इसमें रख रही हूँ, थर्ड पेयर भी मैंने रख दिया है, फोर्थ पेयर, और ये हो गया है फिफ्थ। इसमें आपके पांच जोड़ी जूते आराम से हैंग हो सकते हैं। और आपने मैंने इसमें हैंगर लगा दिया, आप इसे कहीं भी हैंग कर सकते हैं, दरवाजे के पीछे कहीं भी जहाँ जहाँ आपको लगे या कोई खूंटी वगैरह हो उस पर टांग सकते हैं। तो आप इस तरह अपने जूतों को, और देखो ये मैंने यहाँ भी हैंग कर दिया है, तो साइड में अपना एक तरफ रखे रहेंगे। अब हम बनाते हैं जीन्स से। और इससे बनाना तो इतना आसान है, बहुत ही ज़्यादा आसान। ये एक जीन्स की पैंट है, इस पर हम आठ आठ इंच करके निशान लगा लेंगे, आठ इंच।
तो आठ इंच पे देखो मैंने सारे चार निशान लगाए हैं मैंने इस पे, तो आठ इंच पे लगाया, हर निशान आठ इंच पे है, नीचे से आठ इंच, फिर उस निशान से ऊपर आठ इंच, ऐसे ही इधर है, सब आठ आठ इंच पे है निशान। अब हम जो मैंने निशान लगाए इनके बिल्कुल पास में एक लाइन और ड्रॉ कर लूँगी मैं ऐसे। तो एक लाइन पे तो मेरे को कट करना है और एक लाइन पे लगानी है सिलाई, तो इसलिए मैं दो लाइन ड्रॉ कर रही हूँ ताकि कन्फ्यूजन ना हो। अब हम इस पैंट को इस तरह मोड़ लेंगे जैसे हम प्रेस करते हैं ना पैंट पे, फॉर्मल पैंट पे प्रेस करते हैं, तो उस तरह हम इसको मोड़ मोड़ लेंगे और इसमें हम कट लगाएंगे कि हमें इसमें कट किस तरह लगाना है। उसके बाद हमें इसमें सिलाई करनी है। तो आप देखिए कैसे हमें इसमें कट लगाना है। तो देखो जैसे ये ऊपर वाली लाइन है उस पर तो हमें सिलाई करनी है और नीचे वाली लाइन पे हमें कट लगाना है, ऐसे ही इधर है। तो आप ऐसे नीचे वाली लाइन पे कट लगा दें। आप एक एक करके काटें क्योंकि मोटा कपड़ा होता है पैंट का। इस तरह आप इसमें जहाँ तक ये सिलाई है बीच वाली, इसके पीछे तक हल्का कट लगा दें और इसकी पॉकेट्स वगैरह सब अंदर ही दब जाएंगी, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसमें से आपको कुछ नहीं निकालना है, ना ही कुछ जोड़ना है इसमें, बस ये जैसी है इससे ही एक आपका शूज रैक अच्छा बनके तैयार हो जाएगा। और जो ये पॉकेट्स हैं इस पर भी यहाँ सिलाई लगा देंगे और इधर वाली पॉकेट पे भी सिलाई और इसकी चैन पे भी हम बीच में एक सिलाई लगा देंगे, जिससे ये इसका डिवाइडेशन हो जाए। देखो मैंने चारों कट काट के तैयार कर लिए हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसके सिलने का तरीका। तो जैसे ये है तो हम ये ऊपर वाले पे सिलाई लगाएंगे इसको और नीचे वाले को हल्का सा अंदर को मोड़ देंगे, जिससे ये पॉकेट का रूप ले ले। और ऊपर सिलाई लगाएंगे तो ऊपर से भी हल्का सा अंदर को मोड़ देंगे, जिससे धागे वगैरह ना निकले। तो यहाँ हमारी ये एक पॉकेट बन के तैयार हो जाएगी। ऐसे ही ऊपर वाला, ऊपर वाले को थोड़ा सा अंदर को मोड़ेंगे और नीचे वाले को भी थोड़ा सा अंदर को मोड़ देंगे, जिससे थोड़ी सी फिनिशिंग सी आ जाए। तो सारी जितनी भी मैंने कट लगाए हैं इस पॉकेट पे पहले मैं सिलाई लगा देती हूँ अच्छे से, क्योंकि सिलाई लगा देंगे ना तो ये थोड़े से बिखरी बिखरी सी नहीं लगेगी, एक साथ ठीक सी लगेगी टंगी हुई भी। और ये बिल्कुल जुगाड़ वाला काम है, आप ऐसे ही रखते हुए इसमें सिलाई लगा लें। देखो देख रहे हैं ऊपर की साइड हमें सिलाई लगानी है, आप मोड़े अंदर ना मोड़े कोई दिक्कत नहीं है। और इसको आप धागे को तोड़े ना, इधर से शुरू करें, पूरा पार उतार दें इसको सिलाई लगाते हुए, जिससे ना ये इसके जो पैर हैं आपस में जुड़े भी रहेंगे। ये मैं पहले ऊपर वाली सिलाई सारी लगा रही हूँ।
अभी आप ध्यान से देख लीजिए, ऐसे ही पैंट रख कर इसके ऊपर ऐसे सिलाई लगाते चले जाएं ऊपर की साइड, जहाँ से हमने काटा है नीचे से वो हिस्सा नीचे रहेगा। तो देखो जैसे ये खुला हुआ था ना, इसे थोड़ा सा अंदर को मोड़ेंगे और इसे ऐसे हटाते हुए मोड़ेंगे, इसे जीन्स में नहीं मोड़ना है। आप समझ गए होंगे कि पॉकेट कैसे बनाते हैं हम। तो हल्का सा अंदर को मोड़ते हुए इसे थोड़ा सा तुरप देंगे, जिससे इसके धागे ना निकले और ये देखने में भी थोड़ा सा ठीक लगे, ज़्यादा बिखरा बिखरा सा ना लगे। तो देखो ये मैंने मोड़ दिया है, ये भी मैंने मोड़ दिया है, अभी बचा है ये, इसको भी थोड़ा सा ऐसा पकड़ेंगे और ऐसे मोड़ देंगे। समझ सकते हैं आप, जैसे हम तुरपते हैं किसी चीज़ को, तुरपन करते हैं, तो ये उसी तरह से हमें इसको करना है। तो देखो ये हो गया है तैयार, थोड़ा बहुत रह रहा है, मैं उसे भी कंप्लीट करके आपको तब दिखाऊंगी। ये हमारी पॉकेट्स बन गई हैं इसकी, ठीक है। और सबसे नीचे पोंचों पे भी आपको सिलाई लगानी है और ये एक्स्ट्रा धागे मैं इसके कट कर दूंगी। और ये मैंने सिलाई लगाते हुए देखो दोनों पोंचे एक साथ जुड़ गए हैं ना, तो आप ये धागा तोड़े ना, इधर से शुरू करें और इधर को निकालते रहें। देखो ये भी मैंने पॉकेट कर दिया और बीच में भी मैंने इसमें एक सिलाई लगा दी है, जिससे इसका डिवाइडेशन हो गया है। अभी आपको मैं दिखाती हूँ इसमें जूते हैंग करके। देखो कहीं भी आप इसको टांग सकते हैं। अभी तो मैं दरवाजे के पीछे ही आपको टांग के दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं कि इसने एक शूज रैक का रूप ले लिया है। ये एक बिल्कुल बेकार जीन्स थी। देखो आप इसमें अपने कितने सारे जूते हैंग कर सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः सात जोड़ी जूते इसमें हैंग हो गए हैं। आठ जोड़ी, नौ जोड़ी हो गए हैं। <laughs> देखो कितने सारे आपके जूतों को ये संगवा के रखेगा। तो जी आपने रिक्वेस्ट करी थी, मैंने पूरी करी, बना के दिखा दिया है। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और अगर आपको कुछ और बनवा के देखना है तो उसके लिए मुझे बताएं कि आप क्या देखना चाहते हैं, मैं कोशिश करूंगी वही आपको बना के दिखाने की। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरी पहली वीडियो को, स्टिचिंग वाली को बहुत प्यार देने के लिए उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ अपनी और किसी वीडियो के साथ। देखते रहिए मेरी वीडियो। और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक भी कर दिया करें, उससे मुझे हौसला मिलता है कि मैं कुछ अच्छा कर रही हूँ और आप लोगों को पसंद आ रहा है। तो चलिए जी, मिलती हूँ फिर अपनी और किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्ते एंड बाय बाय।